Chanakyaniti चाणक्य द्वारा रचित नीति ग्रंथ है, जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय है मानव समाज को उसके जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे youtube channel में। आइए जानते हैं चाणक्य की कुछ ऐसी ही नीतियाँ जो जीवन में किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। चाणक्य जी ने मानव जीवन के हर एक क्षेत्र में अपनी नीतियों का उल्लेख करते हुए कहा है कि अगर आप अपने जीवन में इन नीतियों को उतारते हो तो आपका जीवन कभी भी कठिनाइयों में नहीं बल्कि सरल तरीके से व्यतीत होगा। दोस्तों, चाणक्य जी ने अपनी एक नीति में प्यार से रिलेटेड समस्या को बताया है। कहा है अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं, अगर आप किसी को अपने प्यार में पागल दीवाना बनाना चाहते हैं तो आप मन में यह एक शब्द बोल दो, आपका प्यार आपके लिए तड़पेगा, वह आपके प्यार में मदहोश दीवाना हो जाएगा, वह आपसे खुद बात करेगा। दोस्तों, यह शब्द चाणक्य द्वारा बताए गए दूसरे अध्याय का है, जिसमें नीति और उद्देश्यों को उल्लेखित किया गया है। उसमें वर्णन प्यार का ही है। आचार्य चाणक्य जी ने अपनी एक नीति में श्री कृष्ण के प्यार को लेकर बताया है कि अगर भगवान श्री कृष्ण सच्चे मार्ग और अपने मन में कोई कपट ना रखकर सच्चा प्यार नहीं करते तो उन्हें सारा संसार इस तरह प्यार नहीं करता, वह भी प्यार से वंचित रह जाते। लेकिन दोस्तों, वह एक सच्चे और मन साफ लफ्जों से प्रेम करते थे, इसलिए उनके प्रेम में सभी दीवाने हैं। दोस्तों, अगर आप भी सच्चा प्यार करते हैं तो आप भी अपने प्यार को आगे तक बढ़ा सकते हैं और आप उसे अपना बना सकते हैं। दोस्तों, यह मंत्र क्या है, आपने इसे कैसे बोलना है, ये जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें और अगर आप हमारे youtube channel पर नए हैं तो चैनल को भी subscribe करके बेल आइकन दबा लें, ताकि ऐसा ही ज्ञान आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों, अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण खाटू श्याम मुरली वाले से सच्ची मोहब्बत करते हैं तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री कृष्णा अवश्य ही लिख दें। दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की ओर और बताते हैं कि आपको ये शब्द कैसे बोलना है। दोस्तों, ये शब्द सिर्फ आप शनिवार के दिन ही बोलें। जब आप शनिवार के दिन सुबह उठें तो सुबह उठते ही आप हाथ जोड़कर यह शब्द बोल दें। शब्द है प्रणय प्रीति अमुक बस, प्रणय प्रीति अमुक बस। दोस्तों, अमुक के स्थान पर आप अपने प्रेम का या प्यार का या पार्टनर का नाम लें और यह शब्द आपको सात बार बोलना है। दोस्तों, अगर आप यह उपाय शनिवार के दिन सुबह नहीं कर पाते हैं तो आप शाम में शाम में सूर्य छिपने के बाद भी कर सकते हैं, लेकिन शाम में आप किसी दिन भी इसको कर सकते हैं, चाहे वह शनिवार हो, चाहे वह रविवार हो, चाहे सोमवार हो, सप्ताह के सातों दिन शाम में इसे कर सकते हैं। लेकिन शाम में आपको सूर्य छिपने के बाद खाना खाने से पहले ही इसे बोलकर अपना ये उपाय कर सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे।